आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार बढ़ा जारा था लेकिन अब इसके पीछे सुरक्षाकार्णों का हवाला दिया जारा है ग्रेमंद्राले की तरफ से इस पर बयान जारी किया गया है और पंजाब सरकार से जवाब मांगा गया है बीजेपी ने इस पर सीएम चन्नी का स्तीफा मांगा है बता दे कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी पंजाब आकर यहाँ जनता को कई बड़ी पैकेज और बड़ी सौगाते देने वाले थे लेकिन उनका दोरा रद हो गया है सुरक्षा कारण की वजह से उनका यह दोरा रद बताया जा रहा है बीजेपी ने इस पर सीएम चन्नी से स्तीफे की मांग भी की है ग्रेम मंतराले ने इस पर जवाब दिया है और सुरक्षा विवस्ता का हवाला दिया गया है हलाकि पहले बारिश को वज़ा बताया जा रहा था बारिश की वज़े से पीम बाई रोट जा रहे थे लेकिन बात में उनका ये दौरा रद्ध हो गया प्रिधान मंतरी नरेंद्र मोधी पंजाब के दौरे पर थे जहां वो जनता को कई बड़ी सोगाते देने वाले थे उनका संबोधन भी होता जनता के बीच जाते तो बीजेपी के कामों को जरूर गिनाते और मौजूदा जो कॉंगरस की सरकार है उस पर निशाना भी साथ ति नजर आते लेकिन एंड वक्त पर यानि कि जब वो रैली के लिए जा रहे थे उसे पहले ही उनका यी दौरा रद्द कर दिया गया और सुरक्षव विवस्था में कमी बताई गई है इस कबर पर मैंसर जदबाचीत के लिए समधाता नितिन कुमार जुड़ चुके है निति जो फिरोशपूर में प्रदान मंतरी की रैली होने वाली थी शिखा वो रद कर दी गई है लेकिन इसके कई सारे कारण निकल कर आ रहे हैं कोई बता रहा है कि खराब मौसम था बरसात हो रही थी विजबिल्टी नहीं थी और इस वज़े से प्रदान मंतरी सड़क के मार्ग से जा रहे थे और रास्ते में उन्हें किसानों ने रोक लिया जैसे कि कई सारे वीडियो भी निकल कर सामने आया है कि किसानों ने रोक लिया मोधी गोबैक के नारे लगाए गए और किसानों ने प्रदान मंतरी नरेंद्र मोधी का पुतला तक फूका है दूसरी तरफ ग्र से बहतर है और कोई दिक्कत नहीं होगी पूरा मामला है कि प्रधान मंत्री नरेद मोदी आज सुबेरे भटिंडा पहुंचे थे और वहां से जो रहली स्थाल पर जो जाने का रास्ता तब वह हेलिकॉप्टर से ताय होना था लेकिन खराब मौसम और विजिबिल्टी की वज सके और पंजाब के ग्रह मंत्राले और डीजी पी ने इस पर मोहर भी लगा दी कि हाँ ठीक है आप रास्ते से जाईए लेकिन यह फैसला जो था वह आनन फानन में जल्दी जल्दी में लिया था ऐसे में जब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी रास्ते से गुजर रहे थे तो वही पर किसानों ने ट्रक लगा कर उनको रोक लिया उसके बाद किसानों ने प्रधर्शन किया और करीब 15 से 20 मिनट तक प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी बाहर खड़े अपने फ्लाई ओवर पे खड़े रहे गए और उस दौरान प्रधर्शन वहाँ पर होता रहा इस मंत्री का बहुत शुकरिया कि मैं जिन्दा वापस आ गया हूँ यह सारी खबरे जो है यह सारी जो चीज़ें हैं वो निकल कर सामने आ रही है फिलाल अग्राय मंत्राले की तरफ से भी इस बात को कहा गया है कि सुरक्षा की दृष्टी की वज़े से इस रैली को कैंसल किया को देखे कि कॉंग्रेस की तरफ से भी बयान आया है और उस बयान में इस बात को कहा गया है कि पंजाब की जनता बीजेपी को और प्रदान मंत्री नरेंद मोदी को नकार चुकी है और इसी विले से आज उन्हें पंजाब में रैली नहीं करने दिया गया दूसरी तरफ बी कुछा है और उनकी सुरक्षा में भी दिक्कत हो सकती थी क्योंकि जब एक तरफ डीजिपी और ग्रेम अंत्राले ने इस बात को कह दिया था कि सुरक्षा में कोई दिक्कत नहीं होगी SPG से इस चीज़ का हवाला दिया गया था उसके बावजूद अगर दिक्कत हो जाना तो ये अपने में सवाल खड़ा करता है और ये साब तोर पर साबित होता है कि कॉंग्रेस ने जान बूच कर इसे करवाया है अब CEM चन्नी का स्थीफा मांगा तो जा रहा है लेकिन स्थीफा होएगा नहीं क्योंकि पंजाब की सरकार और पंजाब में कॉंग्रेस की सरकार है तो ऐसे में ये जो रैली रोकी गई है ये पहले भी बंगाल में हुआ था वहाँ पर एंटीन कंबंसी देखी गई मांता बैनेर जी जीत के आई थी तो पंजाब में कॉंग्रेस जान रही है कि किसान वहाँ पर पहले प्रदर्शन कर रहा था और वो किसान कहीं ना कहीं सरकार से काफी नाराज है और इसी वज़े से आज ये चीज़ देखने को मिली है और इसका फायदा जो है वो कॉंग्रिस को मिल सकता है यह माना जाएगा कि प्रधान मंत्री जिस रास्ते से गुजर रहे थे वहाँ पर किसानों का दल आ गया और उनलोगों ने प्रदर्शन किया लेकिन डी जीपी और ग्रह मंत्राली की तरफ से इस बात को कहा गया था कि रास्ते में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी प्रदान मंत्री की सुरक्षा का घेरा जो होता है वो काफी बड़ा होता है SPG से लैस होता है पूरा सुरक्षा घेरा और जब रास्ते में रोका गया तो किसानों ने वहाँ पर प्रदर्शन किया ऐसे में जाहिर सी बात है टीजीपी हैं जो मंत्रा जो ग्रह मंत्राले हैं कैंषक वहाल? था वहाँ पर जाहिर सी बात है पुलिस का बल वहाँ पर मौझूद होगा पंजाब पुलिस का ग्रह मंतराले की अधिकारी भी मौझूध होंगे गूर इसके बीच श्त्रा की चीज़े हो रही ही तो कहीं ना कहीं सवाल-क्र पुलिस के उपर जो बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया मैंसे जुड़ने के लिए और तमाम जयानकारी के लिए इस खबर पर मैंसे समधाता नितिन कुमार जुड़े थे तो सीधी तोर पर पी-म की सुरक्षव में कहीं न कहीं कमी तो है लेकिन जो ये आज का दौरा था वो काफी एहम भी पंजाब वासियों के लिए भी क्योंकि कई बड़ी सोगाते देने वाले थे प्रधान मंत्री रुकरते अगली खबर की तरफ कोरोना ने प्रदेश में फिर रफ्तार पकड़ ली है प्रदेश में 24 घंटे में 992 नई मामले सामने आए है चार जिलों में सरवाधे कोरोना मर पर सरकार भी सकत नजर आ रही है यूपी में नाइट कर्फियू के समय बदला हुआ है अब रात 10 बजहे से सुबह 6 बजह तक कोरोना कर्फियू लागू रहेगा पहले रात 11 बजह से सुबह 5 बजह तक की समया व्यदी लेकिन आब इसे बढ़हा दिया गया है रात 10 बजह स सुबह च्छे बजी तक का समय कर दिया गया है साथ ही दस्वी क्लास तक के सरकारी और प्राइवेट यानि कि सभी स्कूल 14 जन्वरी तक के लिए बंद करने के आदेश भी दिये हैं बतादे टीम 9 के साथ बैठक में सीम योगी ने यूपी में दस्वी तक के सभी स्कूल बंद करने के आदेश दे दिये हैं हलाकि दस्वी तक के स्कूल बंद करने के आदेश दिये हैं लेकिन जो 15 प्लस का वैक्सिनेशन शिरू हुआ है वो लगतार जारी रहेगा और एक बड़ा लक्ष साधने की तयारी है प्रदेश में ये बड़ा फैसला लिया गया है बच्चों के सुरक्षों को ध्यान में रखते हुए टीम 9 के साथ बैठक करके दसी तक के सभी स्कूल बंद कर दिये गए हैं वैक्सिनेशन पे ध्यान दिया जारा है और जाद से जादा बच्चों का वैक्सिनेशन लोगों का वैक्सिनेशन किया जा रहा है तो कोरोना निग्वा फिर रफ्तार पकल ली है देश और प्रदेश दोनों ही जगह कोरोना के मामले लगतार बढ़ रहे हैं और कोरोना के मामलों को देखते हुए सरकार भी एक्शन मोड में नज़र आ रही है टीम नाइन के साथ एहम बैठक करी है बीती शाम मुख्यों मंतरी ने और कई एहम फैस्ट ले लिए हैं और इस खबर पर मैंसर जदबाचीत के लिए समवधाता विभांशू जुड़ चुके हैं उसमें 992 मामले सामने आए हैं और अगर उत्तरपदेश की बात करें तो कर्फ्यू था उसका समय बदल कर 10 बजे से सुबह 6 बजे कर दिया गया है और वहीं अगर बच्चों की जो वैक्सीन जो पंद्रा से 18 साल के बच्चे हैं उनकी वैक्सीन की जो डोज दी जारी थी जो एक दिन में वी काड़ तो दिया गया पूरे प्रदेश के अंदर में एक करोव साठь लाक बच्चे हैं उसमें अब बच्चों को टीका करन की वियुस्था इसकूल में की जा रही है और टीका लगाने के लिए उनके स्कूल से शंडियों की छुट्टी भी दिया गया क्योंकि आम तर्व पे बच्चों के अंदर खासी खुजली और बुखार जैसी जो आम तर्व पे लोगों के अंदर टीका करन के बाद दिखे तो वैसा ही दिख रहा है तो विभांशू स्कूलों में भी वैक्सिनेशन शुरू कर दिया है वह पे बड़ी संख् वाला ठीका है वो पूरी तरह से बच्चों को लग जाएगा और अब लोग विपक्स है राहुल गाधी ने भी सवाल उठाए था कि आखिव बूस्टर डोज कब लगाए जाएगा तो सरकार्ण की तरफ से अभी हफते दिन पहले बताए गया है कि बूस्टर डोज जो है व पारा लगा जाएगा और वही अब देखना ये होगा कि धीवे धीवे जो पॉलिटिकल पार्टियों की वहली हैं उसको भी अस्थगित किया जा रहा है तो अब देखना यह होगा कि स्वास्ट विभाग कैसे अपनी कमर कस के जो नया वेरियंट है या कोरोना है उससे कैसे भाइन द área जनता को दिलाता है आपको बता दे कि अब तक लखनऊ में जो ताजा आकड़े हैं उसमें तेई इस मामले सामने आ रहे हैं और वहीं ओमिकरों का विश्चिस्व सण ये बता हैं कि अगर ओमिक्रोन जादा फैलेगा तो नए वेरियंट भी आएंगे और नए वेरियंट कुछ फ्रांस में भी कुछ नए वेरियंट आये हैं अब देखना ये होगा कि भारत इन खत्रों से कैसे निपड़ता है हमारा स्वास्त मंत्राल है कितनी तरह से तयार है इन वायरस से पांच की टाइमिंग ती उससे दस से चे की टाइमिंग कर दी गई है तो क्या हम लोग फिर लॉकडाउन की तरफ बढ़ रहे हैं जी जी हां कह सकते हैं जैसे जैसे आकरे बढ़ते जा रहे हैं वैसे ये रात्वी कर्फ्यू का एक घंटा जो पहले अवदी बरहा दिया सुबए 6 बझे कर दिया गया और मंषी इसकूलों की बात करें तो सकूलों में चुटी और सरकारी स्कूलों में दसशूई तक कि छुटी दे दी गई है अगर बात करें तो इलहाबाद में जो माघ मेला लगता है उसको भी ध्यान में रखते हुए सरकार के तरप से एक निर दिया जाए जी विभाश्यों अगर बात करें स्वास्त सुविधाओं की तो उस पे कितना ध्यान दे रही है सरकार कितनी तेजी से जितनी तेजी से कुरोना के मामने बढ़ रहे हैं क्या उत्ती तेजी से स्वास्त सुविधाओं भी बहतर की चा रही हैं जी आपको बता दे क की स्वास्त सुविदाओं की अगर बात करें तो दूसरी लहर में हमने देखा था कि कैसे लोग औक्सिजन सिलेंडर और वेमडी सिविर के लिए सवरकों पे उतर गये थे खुद लोग अपने विवस्था अपने इंतिजाम से लोगों का इलाज करा रहे थे तो सरकार को इससे सबक सीख के और जो अगर तीसरा लहर आता है और तीसरे लहर में लोगों के साथ कंदे से कंधा मिला के उनका सहायथा करने चाहिए और उनके स्वास्त समंदी दिक्कोतों से निजात दिलाना चाहिए। उनके स्वास्त समंदी दिलाना चाहिए। जाच जादा से जादा हो समय समय पर जाच होती रहे क्यूभाना चाह। जाच होना जादा जरूरी है वरना वो कोरोना वारियर्स की जगाँ कोरोना वारियर्स वन सकते हैं। आज हमारे हां 17 केस आ गया तो राथ में जिसमें सिर्क 15 ओर एंस अंदोसी गएंस के हैं वहां का स्टाफ है और एक हमारा स्टाफ है और एक प्रतावगत का है सबकी अरा टीसे जी कराई जा रही है सबको दवा दी जा रही है सब्सक्राइब कर रहा है और इस खबर पर माइस जादा बाचीत के लिए समधाता ओम शंकर जुट चुके हैं ओम शंकर 15 स्टाफ नर्स कोरोना पॉजिटिव पाई गई है किस तरह का मोहल देखने को मिल रहा है स्वास्तु विभाग में अब पूरी परेसे इस समय जो है और हलकम बचा हुआ है एंग से पतासर से लेकर और घिले के सास्ते आलाज काजोचा अब करें इनके जरीए यानि जो 15 स्टाफ नर्स कोरोना संक्रमित पाई गई है इनके जरीए इनके कॉंटेक्ट में जितने लोग आये होंगे वो भी संक्रमित हुए होंगे तो कॉंटेक्ट ट्रेसिंग का काम क्या शुरू हो चुका है जिया होस्पिनल की सेनिटाइजेशन से लेके जिस घर में जिये गाए है उम्शंकर 26 हो गई है जिले में एक्टिव मरीजों की संख्या और ओमिक्रोन की बात करें तो उसके किते वामले सामने आये है अब इसके बात करें जनता की तो जनता किती जाग रूपिया लापरवाद इख रही है जनता निश्ची तो जो है लापरवाद इख रही है चुकि बाजार से लेके और जो है शिरावी जनसमाओ तक में लोग बगर मास्क के उलंगन कर रहा है हाला कि प्रसासन लगातार बार बार समझाने की कोशिश कर रहा है गाडलाइन भी जानी करना नाइट कर्फ्यू का अभ लोग बहुत कम लिकलते हैं हाला कि पुरिस प्रसासन मोखों पर मुस्टर रहता और बगर मास्क लगाए वाले गारियों का भी रोक कर चालाम तक लिया जा रहा है लेकिन दिन में जो चुनावी जन सभाय हो रही है उनको लोखने के लिए जिए प्रसासन ने अभी तक कोई करोंड़ी भी पुक्ता कदम नहीं उखाया है जी ओम शेंगर कोरोना के मामले तो तेजी से बढ़ रहे हैं किया सरकार अलर्ट है क्या तेजी से टेस्टिंग करवाई जो आ रही है हाँ टेस्टिंग है और टेस्टिंग और टेस्टिंग और टेस्टिंग तीनों का काम जो है वो जो सोर से चलना है लेकिन कहीं न कहीं जो है शुरावी जन्सभाओं की भीर जो है ये कहीं न कहीं करोना बंब भूकने में एक मदददार भी है जिसको रोकने में राय बरेली का गिला प्रकासर पूरी तरह से फेल हो ला है उसकारों को बंधग बना कर रखा हुआ है इनके लिए ना तो गौवन्षो के रहने की कोई विवस्था है हालत ऐसी हो गई है कि इस ठंड में खुले आसमान में गौवन्ष talkin तडप कर मर रहे है आपको बता दे कि आला अधिकारियों से लेकГ सूबे के सीम और देश के पीम को इस मामले में लिखित रूप से बताया जा चुका है वहें युवक का कहना है कि जो जानवर हर दिन प्रतारित हो रहे थे उससे अच्छा है कि वो यहीं पर मर जाए यानि तस्वीरे देख सकते हैं आप ठंड में खुले आसमान के नीचे किस तरहां से गौवन्शो का बुरा हाल है ठंड में तड़पने को मजबूर है और इस बात की जानकारी सूबेक मुखिया को भी दी जा चुकी है और बात करें देश के मुखिया तो उनको भी दी जा सामने आई है भूख प्यास से तड़प रहे है ठंड में रहने को मजबूर है खुले आसमान के नीचे ये गौवन्शो जिनको लेकर सूबे के मुखिया कई योजनाई लेकर आते हैं इनकी सुरक्षा की बात करते हैं लेकिन इनका ये बुरा हाल देखने को मल रहा है सुल् फ्रवास तब जुड़ चुके हैं गौरव जिस तरह से ये तस्वीरे सामने आए खुले आसमान के नीचे रहने को गौवन्शो मजबूर हैं और दूसरी तरफ मुख्यमंत्री योगया अधितनाद बेहत गंभीर नजर आते हैं गौवन्शो को लेकर उसके बावजूद य दर्करान नहीं कर सकते हैं और दोरा लगातार गौवन्शो को लेकर तमाम तरह की युजना बना जाती रही है और इसके पहले आपको तारू 19 में भी इनकी युजना आई थी उत्तप्रे सरकार की कि उत्तप्रे सरकार गौवन से बेसाहरा गौवन से आस्रह सहभागिता यह विवस्था आई थी और किसान दस रखता है तो इसको 9000 पर प्रति महीने दिया जाएगा यह उसको पारितोसिक माल लिजे या आश्रे ब्युस्था माल लिजे या जो सहभागिता वो कर रहा है गौवन्श को पालने में को सर्चड देने में उसका यह माली जानुजान म माल लिजे बड़ी जुना थी पर इसके जुना के बिप्रित लगातार देख रहा है कि वह सर्दियों में मजबूर है उनका कोई अस्रे नहीं हो पा रहा है वह आवारा की तरह घूमते रहते हैं और जिसकी कारण बोद्रगटों को सिकार भी होते हैं और कई देखा यह कि अ देखना ने तमाम तरह के जुना हैं वह पसूखर लेकर बनाई इसके लाबोद तक्रीरा लगातार हो रही है उसकार की पॉलिस को पुझा रूक के रखाए है नहीं कि तहद सब्सक्री को पाल है तो जिसके लाबा तरह की घॉसाला है पर उनका समीच्छा होना बहुत जरूरी है और जिस थंड के मौसम में बताऊं पहले ही सुचित कर दिया था कि थंड बहुत जारा पड़ेगी उसको रही है उसको रिखते बड़ा सवाल यहां पर यह है कि अगरा थंड में भी गौबंस के आप उफचार नहीं कर पाओगे उ आपकी सारी युजना ब्यर्थ हैं जो भी आपकी युजनाए चल लई है उनको समीच्छा जरूरी है और जहां भी गौशाला खुली हुई है वहां पर एक मानक होना चाहिए कि आपको मानक के लिए रूना चाहिए कि आपको यह मानक रखने है इतने गौबंस को पालना गौवर्बंस को पाल लें वो भी कुछ गायों को इस तरह सेहवागता कर सके और सरकार उनको अनुजान भी जेगी जिस्टे पकार से गौवर्बंस की रख्षा भी हो चकेगी और सरकार की जुना है उसको भी पूर्ण रूप से किरामिर किया जा सकेगा जो बहुत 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 शुक्रिया हम ऐसे जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस खबर पर मारे साथ समवादाता गौर अफ्ष्वास तब जुड़े थे तो भुख प्यास से मढ़ने को मजबूर है एक तरफ एतनी योजनाई लेकर आ रही है सरकार उसके बावजूधी जो दुरदशा देखने को मिल रही है सुल्तान पुर्ट से ये खबर सामने आ रही है चार बजे की चार बड़ी खबरों में फिल हाल इतना ही तमाम खबरों के लिए देखते रही है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार